Hello and welcome to Gradeup Study. तो स्वागत है आपका आज के सेशन में। तो आज हम डिस्कस करेंगे hp patwari exam जो कि 2024 में होने वाला है। और यहाँ पर I think कल ये नोटिफिकेशन आई थी, नोटिफिकेशन तो नहीं आई थी लेकिन न्यूज़ सामने आई थी कि इस बार जो पेपर आपका कंडक्ट करवाएगा वो वही करवाएगा जो कि आपको हर बार परेशानी में डाल देता है, यानी कि HPPSC। ठीक है, पहले कौन करवाता था? पहले रेवेन्यू डिपार्टमेंट करवाता था, लेकिन अभी न्यूज आ रही है कि HPPSC करवा रहा है। करवाएगा नहीं करवाएगा ये अभी तक भी कंफर्म नहीं है। कंफर्म तब होगा जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की जाएगी। लेकिन क्या हमें, क्या आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन का इंतजार करना चाहिए या फिर आज से ही आपको अपनी स्ट्रेटजी ऐसी बना लेनी चाहिए कि चाहे रेवेन्यू डिपार्टमेंट ले चाहे HPPSC ले ले, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने तैयारी इस प्रकार से करनी है कि ताकि हमारी इस बार सिलेक्शन जरूर हो जाए। ठीक है, तो कुछ चीजें हम डिस्कस करेंगे, तो स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी HPPSC ने क्लास थ्री के लिए एक एग्जाम लिया था HRTC Conductor का, तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा Gradeup Study का। ठीक है, और Gradeup Study ने अपनी एक ई बुक लॉन्च करी थी, काफ़ी अच्छा, पूरे हिमाचल में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स उसका रहा। मैंने आपको पहले बताया था कि आउट ऑफ 35 24 क्वेश्चंस हमारी जो ई बुक है वहाँ से आ गए थे और कुल मिला के I think 63 question जो है वो आउट ऑफ 100 हमारे Gradeup Study से बने थे। तो काफ़ी अच्छा यानी कि रिस्पॉन्स रहा बच्चों का और हमारी मेहनत का भी। ठीक है, और अब जो बारी है वो है hp patwari exam की। और जैसे कि आपको पता है कि पुलिस कांस्टेबल का भी एग्ज़ाम आने वाला है, यानी कि नोटिफिकेशन आने वाली है, और जेल वार्डन की तो आ ही चुकी है। ठीक है, तो जेल वार्डन वालों को मैं बताना चाहता हूं कि काफ़ी जल्दी हमारी जो क्लासेस है यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट वो चलने वाली है। और आपके जो मॉक टेस्ट है, काफ़ी डिमांड आप कर रहे थे, काफ़ी मुझे कॉल्स आती हैं कि सर मॉक टेस्ट आप कब लॉन्च कर रहे हो, तो मॉक टेस्ट भी आपके काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाले हैं। क्लियर है? चलिए, तो आज हम बात करेंगे hp patwari exam 2024 के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हम कुछ चीजें डिस्कस करेंगे कि अगर एग्जाम HPPSC लेता है तो क्या संभावनाएं हो सकती हैं, क्योंकि HRTC का एग्जाम तो आपने जरूर देख लिया होगा। देखो, करंटली जो hp patwari का एग्जाम है वो एचपी रेवेन्यू डिपार्टमेंट लेता है और इसके जो सेक्शन होते हैं तो कुल चार सेक्शन में चार सेक्शन में आपका जो एग्जाम है वो कंप्लीट होता है। चार सेक्शन कौन कौन से होते हैं आपके? इंग्लिश होता है, फिर हिंदी सेक्शन है, फिर आपके पास मैथमेटिक्स सेक्शन है और उसके बाद में जीएस सेक्शन है, यानी कि जनरल स्टडी सेक्शन है, ठीक है। और जो भी आपके पास हिमाचल जी के है, एचपी जी के भी इसी के अंदर आता है, ठीक है। फिर इंडियन जी के भी इसी के अंदर आता है, ठीक है। इसके अलावा कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो वो भी इसी के अंदर हम इंक्लूड करते हैं। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन साइंस के आते हैं, वो भी हम इसी में इंक्लूड करते हैं। और कई कबार एक दो क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से भी आ जाते हैं तो वो भी हम जीएस में ही क्या करते हैं, इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो चार सेक्शन में अब आपका एग्जाम होता था, यानी कि अभी तक होता था। लेकिन अगर hp patwari exam 2024 HPPSC conduct करता है तो मान के चलो कि कुल ये चार सेक्शन में एग्जाम आपका नहीं होगा। ये बातें मैंने एचआरटीसी वालों को भी बताई थी कि कोई भी एग्जाम आपकी तर्क शक्ति को जांचे बिना कंप्लीट नहीं होता, और आपने देख ही भी लिया होगा कि आपके एग्जाम में रीजनिंग पूछी गई थी। तो यहां पर जो आपके सेक्शन है, तो सेक्शन में यहां पर फेरबदल की जा सकती है, सेक्शन में यहां पर फेरबदल की जा सकती है। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंग्लिश और हिंदी तो पूछी जाएगी और मैक्सिमम जो क्वेश्चन है वो भी इन दोनों के ही होंगे। तो इंग्लिश और हिंदी तो HPPSC भी पूछेगा और काफी अच्छे लेवल की पूछेगा, आपने देख भी ली होगी। इसके अलावा जीएस सभी को आता है, आपको पता ही है, लेकिन इस बार जो एचपीजीके है, एचपीजीके के जो प्रश्न हैं वो आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे। पहले भी ज्यादा ही होते थे। अगर हम पिछली की बात करें, पिछले 2019 की बात करें तो वहां पर भी आई थिंक 15 क्वेश्चन आए हुए थे आउट ऑफ 25। अगर 25 नंबर का सेक्शन आता है आपका जीएस, तो उसमें 15 नंबर जो है वो एचपीजीके के बनते हैं। 15 नंबर के क्वेश्चंस एचपीजीके के पूछे गए थे, तो लगभग वही रेशियो यहां पर भी रहेगी। अच्छा, इसके बाद यहां पर जो है वो रीजनिंग जो है वो HPPSC ऐड कर सकता है, क्योंकि रीजनिंग पावर तो चेक करनी ही पड़ती है हर एक कैंडिडेट की। तो रीजनिंग तो मस्ट है, लेकिन अभी तक रीजनिंग के क्वेश्चन नहीं आते थे, एक क्वेश्चन आता था नंबर सीरीज का, तो वो भी ये मैथमेटिक्स में डाल देते थे रेवेन्यू डिपार्टमेंट वाले। लेकिन इस बार हम ये सोच सकते हैं कि रीजनिंग जो सेक्शन है ये HPPSC एड ऑन कर सकता है। लेकिन एक और चीज जो है वो भी एड ऑन कर सकता है। वो चीज क्या चीज है? वो चीज है रेवेन्यू के क्वेश्चन। किसके क्वेश्चन? रेवेन्यू के क्वेश्चंस। और अभी तक तो मुझे इकोनॉमिक्स का कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला प्रीवियस ईयर में, किसी भी ईयर में मुझे इकोनॉमिक्स का एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला। लेकिन हो सकता है कि जिस प्रकार से HRTC एग्जाम में IT tool के क्वेश्चन डाले गए थे, यहां पर अगर वो सेक्शन को अलग नहीं करता है, लेकिन फिर भी आपको जीएस सेक्शन में कुछ क्वेश्चंस रेवेन्यू के देखने को मिल सकते हैं अगर आपका एग्जाम HPPSC लेता है तो। ये चीज तो होनी ही होनी है अगर HPPSC एग्जाम लेता है। लेकिन क्या अगर HP patwari exam HPPSC लेता है तो क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी? 80% चांसेस है कि नेगेटिव मार्किंग आपकी इस एग्जाम में भी होगी अगर अगर HPPSC एग्जाम कंडक्ट करवाता है तो। अब आप सोचोगे कि सर ये तो हमारे लिए बड़ी दिक्कत की बात हो जाएगी, फिर हमने पिछली बार भी एग्जाम दिया था, हम अभी इस बार भी हम एग्जाम देंगे, तो हमने तो तैयारी उस हिसाब से करी है। मैं आपसे पूछता हूं कि आपने तैयारी किस हिसाब से करी है? क्या आपने तैयारी इस हिसाब से करी है कि अगर मुझे जो क्वेश्चन नहीं आता होगा मैं उस पर तुक्का लगा दूंगा? नहीं, आपने तैयारी ये की है कि जितने भी क्वेश्चन अगर मेरे पेपर में आते हैं तो मैंने अपने आप को इस लायक बनाना है कि मैं सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकूं और वो सारे क्वेश्चन मुझे आने चाहिए। तो इस चीज की आपको तैयारी करनी चाहिए। इस चीज की तैयारी नहीं करनी चाहिए कि अगर हाँ ये मेरे से नहीं निकला तो यहाँ पे मैं तुक्का लगा दूंगा, नहीं। ठीक है। अब मैं आपको एक और बात बता देता हूं। अभी जितने भी एग्जाम आपके रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंडर HPPSC सॉरी HP patwari के हुए, तो वहां पर आपने एक चीज जरूर देखी होगी कि जो क्वेश्चंस है वो यहाँ वहां से, मतलब चलो ठीक है जैसे भी डालते हैं, वो क्वेश्चंस सेम ईयर या फिर प्रीवियस ईयर में कहीं ना कहीं किस एग्जाम में पाए गए होते हैं, ठीक है। लेकिन जो HPPSC डिपार्टमेंट है ये क्वेश्चन बड़े कम जो है वो रिपीट करता, बड़े कम रिपीट करता, ठीक है। तो एक तो ये हो गया।
अब मैं आपको एक बात और बताता हूं कि अगर आपके इस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होती है तो जो कट ऑफ है वो बड़ी कम चले जाएगी। यानी कि अगर आप सच्चे मन से तैयारी कर रहे हैं और अगर आपका टारगेट है कि मैंने hp patwari एग्जाम निकाल लेना है, तो आपकी तैयारी बड़ी अच्छी चल रही होगी और नेगेटिव मार्किंग सुनते ही आपके अंदर एक खुशी की लहर उठ गई होगी कि अगर नेगेटिव मार्किंग होगी तो इसका मतलब ये है कि मेरा जो कंपटीशन है वो बड़ा ही कम हो जाएगा अभी। और ये सच्ची बात है। आपके सामने ये देखिए, जो रास्ता आसान होता है वहां पर भीड़ भी इतनी लंबी होती है, लंबी लंबी लाइनें लगी होती है वहां पे। और जो रास्ता थोड़ा सा टफ होता है ना, वहां पर कोई इक्का दुक्का इंसान ही जाता है, ठीक है। तो अगर आपका रास्ता मुश्किल है तो ये कंफर्म बात है कि वहां पर आपको अपने कंपटीटर भी कम ही देखने को मिलेंगे, मैक्सिमम तो बाहर हो जाएंगे। इस बार भी काफी पढ़े लिखे यानी कि जिन्होंने बड़े तैयारी करी है बड़े अच्छे तरीके से, उनसे भी अटेम्प्ट नहीं हो पाया क्योंकि उनको अटेम्प्ट ही करना नहीं आया, ठीक है। नॉलेज एक अलग जगह पे है, अटेम्प्ट करना एक अलग चीज है। तो जब ये दोनों चीजें मिलती हैं तब जाके सिलेक्शन मिलती है। लेकिन इस बार हमें आज से ही स्टार्ट हो जाना है कि चाहे एग्जाम कोई भी ले, चाहे वो hppsc ले ले, चाहे वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट ले ले, लेकिन हमारी तैयारी तो अभी ऐसे चलेगी और ऐसे चलेगी कि फाइनल में हमें सिलेक्शन मिल जाएगी। क्लियर है? अब कैसे हमें तैयारी करनी चाहिए उस बात पे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भीड़ देख लीजिए, ठीक है। भीड़ कहाँ पे है? तो जहां पे क्या है, रास्ता आसान है तो वहां पर आपको भीड़ भी देखने को मिलेगी। क्लियर है? चलो, और आपने नहीं तो पिछले का 2019 का रिजल्ट देख लेना, hp patwari का मेरिट जाती है 89, 90, 90 प्लस चली जाती है, ठीक है। और अगर आपका एग्जाम hppsc लेता है, नेगेटिव मार्किंग अगर इसमें होती है तो कहीं ना कहीं मेरिट भी कम हो जाएगी, सॉरी कट ऑफ भी कम हो जाएगी। और कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको अटेम्प्ट करना नहीं आता, वो तो ऑटोमेटिकली बाहर हो जाएंगे फिर, यानी कि फोकस दोनों तरफ करना पड़ेगा अभी आप। क्लियर है? चलिए अब हम सामने आते हैं। मैं हर बार कहता हूं, मैं हर बार कहता हूं कि आपको हमेशा, आपको हमेशा अपने सेक्शंस स्ट्रॉन्ग करने चाहिए। आपको हमेशा अपने सेक्शन स्ट्रॉन्ग करने चाहिए। और अब जो टाइम चला हुआ है ना, ये टाइम चला हुआ है तीन सेक्शन का। किस किस का? पहले नंबर पे इंग्लिश, दूसरे नंबर पे हिंदी, पहले नंबर पे इंग्लिश, दूसरे नंबर पे हिंदी और तीसरे नंबर पे हिमाचल जी के, तीसरे नंबर पे हिमाचल जी के। और पटवारी एग्जाम में अगर आप हिस्ट्री को मैं इंडियन हिस्ट्री की बात कर रहा हूं, Indian history, Indian polity, Indian geography को ज्यादा टाइम दे रहे हैं, हद से भी ज्यादा टाइम दे रहे हैं, और दूसरी तरफ आप इन तीन सेक्शन पे काम नहीं कर रहे हैं, तो ये आपकी प्रिपरेशन सही नहीं जा रही है। आपको पता है कि मेरे कौन से सेक्शन वीक है, मुझे उन पे कितना वर्क करना है और वहां से कितने क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो उन पे आपको ज्यादा टाइम देना है। अब अगर मैं इनकी बात करूं तो मुझे बताओ कि HRTC Conductor में कितने क्वेश्चन आ गए थे इन तीन सेक्शन से, कितने आ गए थे भाई? आप hp patwari के प्रीवियस ईयर उठा के देख लेना, मैं अभी 2013 का भी डालने वाला हूं, 13, 15, 16, 19, तो चार साल के सॉरी प्रीवियस ईयर के पेपर है, आप देख सकते हैं हमारे एप्लीकेशन में जाके, तो देख लेना कि इन तीनों सेक्शन से कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, दो दो क्वेश्चन सिर्फ। और दूसरी तरफ 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन, और हिमाचल जीके के लास्ट टाइम तो 15 क्वेश्चन आए थे और उससे पिछली बार 10-10 क्वेश्चन आए थे। तो किस पे हमें ज्यादा टाइम देना है, किस पे हमें कम टाइम देना है, ये मैंने आपको बता दिया, बाकी डिसीजन फाइनल आपका है, ठीक है। ये हो गया। और ये जो तीन सेक्शन है, ये जो है ये आजकल 2023 लास्ट में और 2024 में अधिकतर यहां से क्वेश्चन आएंगे और यहां से मेरिट बनेगी बच्चों की जिनके ये सेक्शन स्ट्रोंग है। अब एक और सेक्शन है जो कि आपके पटवारी एग्जाम में मेन रोल प्ले करता है और वो है मैथमेटिक्स। वो है मैथमेटिक्स, ठीक है। ये है वो सेक्शन जिसपे काफी सारे इंसान, काफी सारे बच्चे गिर जाते हैं, ठीक है, काफी सारे इंसान गिर जाते हैं। देखो, अगर आपका एग्जाम HPPSC लेगा तो ये सेक्शन भी थोड़े से वो हाई लेवल के पूछ सकता है, जैसे कि अभी HRTC में पूछे गए थे। तो ठीक है, अगर आपके सेक्शन काफी अच्छे हैं ये दोनों इंग्लिश और हिंदी, लेकिन आपको ये और अच्छे करने हैं। अगर आपका लेवल ये होगा और मान लो कि HPPSC ने इस लेवल का पूछ लिया, तो कम से कम आप इसको कर सकते हो ना। अगर आपकी तैयारी ही यही है और HPPSC ने यहां तक पूछ लिया तो आप इसको कैसे करोगे, समझ रहे हो? तो तैयारी हमेशा अप ही करनी पड़ेगी, तब जाके इसके नीचे जितने भी चीजें आ जाए उसको आप कवर पाओ, कवर कर पाओ। क्लियर है? तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। बाकी मैथ, मैथ्स आपको पता है कि काफी पच्चीस नंबर का मैथ्स आता है आपके पटवारी एग्जाम में, और अगर HPPSC नया सिलेबस इंट्रोड्यूस करता है, अलग अलग सेक्शन इंट्रोड्यूस करता है, तो इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम हो सकते हैं, लेकिन मैथ्स का काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले होगा इसमें भी, ठीक है। तो अगर मैं इन चारों सेक्शन की बात करूं तो मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो इंग्लिश और मैथ में अपने आप को कमजोर मानते हैं और वो सोचते हैं कि अगर मेरे ये दोनों सेक्शन सही हो जाएं तो मैं अच्छे से एग्जाम को क्रैक कर, कर सकता हूं। और बिल्कुल ठीक बात बोली उन्होंने, क्योंकि 25 क्वेश्चन इंग्लिश के, 25 क्वेश्चन मैथ्स के, 50 क्वेश्चन उनके वीक हैं, ठीक है, तो इन पे तो उनको काम करना पड़ेगा। और अगर आपके ये चारों के चारों सेक्शन ही स्ट्रोंग हैं तो आपको ये और स्ट्रोंग करने हैं, ठीक है, और स्ट्रोंग तो करने ही करने हैं। इसके अलावा आपको फिर मॉक टेस्ट पे ध्यान देना है, मॉक टेस्ट पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, मॉक टेस्ट पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि इंप्लीमेंटेशन आपको फाइनली लास्ट में आपको देखनी पड़ेगी कि जो इतनी नॉलेज लेके मैं बैठा हुआ हूं, क्या मैं उसको सही तरीके से इंप्लीमेंट कर पा रहा हूं या फिर नहीं कर पा रहा। अगर नहीं कर पा रहे हो तो आपको गलतियां देखनी कि मैं गलती कहां पे कर रहा हूं, क्या मैं प्रेशर में आ रहा हूं। काफी सारी चीजें सामने आती है जब हम मॉक टेस्ट लगाते हैं तो कुछ बच्चे प्रेशर फील करते हैं, कुछ बच्चे सोचते हैं कि जब भी मैं मॉक टेस्ट लगाता हूं मुझे लगता है कि मेरे अंदर कुछ है ही नहीं दिमाग में। तो रिकॉल कैसे करना है आपको, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में आपको रिवीजन कैसे करनी है, देन उसके बाद आपको इन छोटी-छोटी चीजों पे ध्यान देना है, तब जाके आप लास्ट में अपने आप को फुली प्रिपेयर पाओगे। तो अभी तक काफी टाइम है आपके पास, ठीक है, कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं निकली है, कोई भी फॉर्म फिल होना स्टार्ट नहीं हुए हैं। आपको करना क्या है, मैंने थोड़ा बहुत आइडिया आपको दे दिया है कि किस सेक्शन पे आपको ध्यान ज़्यादा देना है, किन सेक्शंस पे आपको ध्यान नहीं देना है। ध्यान देना रीजनिंग अगर एग्जाम में आ, वैसे मैक्सिमम बच्चे रीजनिंग कर लेते हैं, अगर जिनको रीजनिंग नहीं आती तो रीजनिंग के टच में रहना, ये मैं उन, उनको बता रहा हूँ जो कि रीजनिंग के टच में नहीं है, तो रीजनिंग के टच में रहना। ब्लड रिलेशन हो गया, कैलेंडर हो गया, इनको निकालना आपको आना चाहिए। क्लियर है? चलो, तो ये चीजें हैं, ठीक है, तो इन पे आपने वर्क करना है और तैयारी आपको आज से ही स्टार्ट कर देनी है। कुछ बच्चे तो स्टार्ट मतलब स्टार्ट उन्होंने कर स्टार्ट ही कर दिया उन्होंने, ठीक है, काफी टाइम से वो स्टार्ट कर रहे हैं। आपको पता है कि पिछले साल इसी साल यानी कि जनवरी से अगर मैं बात करूं तो कितना टाइम हो गया, ये कोई भी नोटिफिकेशन नहीं निकली, लेकिन बच्चे फिर भी पढ़ रहे थे। तो ऐसा मत सोचना कि अभी भी बच्चे ऐसे बैठे हुए हैं, नहीं, बच्चे तैयारी कर रहे हैं, वो प्रिपेयर्ड हैं। अगर आपने आपने तैयारी को स्टार्ट नहीं किया है तो आपने देरी कर दी है, समझ रहे हो? चलो, बाकी अगर आप Gradeup Study के साथ आज से, सॉरी कल से तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा hp patwari का जो बैच है वो लॉन्च हो चुका है, ठीक है, लॉन्च वो हो चुका है। बस कल से जो आपकी क्लासेस है वो स्टार्ट होने जा रही हैं, ठीक है। और हमारे इस कोर्स के जो फीचर्स हैं वो आपके सामने हैं। यहाँ पर डेली इवनिंग टाइम पे, इवनिंग टाइम पे 3 to 6 लाइव क्लासेस चलेंगी, लाइव क्लासेस चलेंगी और लाइव होने के बाद ये ऑटोमेटिकली आपको रिकॉर्डिंग फॉर्मेट में भी मिल जाएंगी, क्योंकि कुछ मेरे भाई ऐसे हैं जो लाइव नहीं देख सकते, कुछ जॉब करते हैं, कुछ और कुछ करते हैं, तो वो लाइव नहीं देख सकते, तो रिकॉर्डिंग भी उनको लाइव होने के बाद में मिल जाएगी। क्लियर है? प्लस क्लास पीडीएफ के साथ में जो भी हमने उस क्लास में पढ़ा है, जो भी हमने वहां पे टॉपिक डिस्कस किया है, तो उस टॉपिक की पीडीएफ भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और एज ए नोट्स आप प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। क्लियर है? दूसरी बात, एवरी मंडे, एवरी मंडे यहां पर जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि मॉक टेस्ट बड़ा जरूरी है, इंप्लीमेंटेशन बड़ी जरूरी है, तो उसी को हम स्टार्टिंग में ही हमने इसको इंक्लूड कर दिया कि एवरी मंडे आपका मॉक टेस्ट हुआ करेगा, एवरी मंडे आपका मॉक टेस्ट हुआ करेगा, ताकि साथ साथ में अगर हम ये भी सीख लें कि हमें इन चीजों को इंप्लीमेंट कैसे करना है। मान लो कि अगर नेगेटिव मार्किंग भी होती है तो इंप्लीमेंटेशन में भी हमारी गलती नहीं होनी चाहिए, तो इसीलिए आपके जो है वो वीकली मॉक टेस्ट भी इसमें स्टार्ट हो जाएंगे पहले हफ्ते से ही, ठीक है। इसके बाद डाउट क्लियरिंग सेशंस, पहली बात तो ये है कि लाइव क्लासेस हमारी होती है, तो लाइव में आप क्लास के एंड में डाउट भी पूछ सकते हैं। इन केस कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको संडे में छुट्टी होती है, संडे को छुट्टी होती है, ड्यूटी पे जाते हैं, काम पे जाते हैं, तो संडे वाला दिन हम सेशन ले सकते हैं अगर हमें नीड पड़ी तो, नहीं तो व्हाट्सएप में भी आप डाउट हमसे पूछ सकते हैं, ये भी फ्रीडम है आप सभी के लिए, ठीक है। लास्ट में है प्रॉपर गाइडेंस। आपको पता है कि गाइडेंस कितनी जरूरी है, विदाउट गाइडेंस अगर हम मेहनत करते रहें तो उसका कोई फायदा नहीं है, है ना। मेहनत हमें करनी है, मान लो कि मुझे मेहनत करनी है, मैंने अपने आप को मना लिया, मैंने अपने दिल को मना लिया कि मुझे तो अभी मेहनत करनी पड़ेगी एक साल या फिर छह महीने, लेकिन वो मेहनत मैंने किस डायरेक्शन में करनी है, अगर मुझे कोई ये बता दे तो बताओ कि मैं कितना अच्छे तरीके से तैयारी कर सकता हूं, ठीक है। तो ये डायरेक्शन देने वाला काम कौन करेगा, ये भी आपको Gradeup Study टीम करेगी, यानी कि इस बैच में आपको प्रॉपर गाइडेंस भी प्रोवाइड करवाई जाएगी कि अगर आपको ये लग रहा है कि हाँ सर मैं इस पे ज़्यादा ध्यान दे रहा हूं तो मुझे क्या करना चाहिए, तो कंप्लीट गाइडेंस भी आपको इस बैच में दी जाएगी।
क्लियर है? तो क्लासेस जो है वो 20 दिसंबर यानी कि कल से स्टार्ट हो रही हैं, ठीक है। तो आपको अगर ज्वाइन करना है तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको सबसे पहले हमारी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है, वहां पर आपको सर्च करना है Gradeup Study, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में आपको जाना है, वहां पर आपको सर्च करना है Gradeup Study, और सर्च करने के बाद आपको वहां पर एप्लीकेशन मिल जाएगी। आपने उसके बाद वहां पर रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के बाद आप ऑटोमेटिकली वहां पर लॉगिन हो जाओगे और फर्स्ट ऑप्शन वहां पर होगा अवर कोर्सेज। आपको अवर कोर्सेज में जाना है। अवर कोर्सेज में जाने के बाद आपको वहां पर hp patwari बैच मिल जाएगा। hp patwari बैच आपको वहां पर मिल जाएगा, आपको उसको ज्वाइन कर लेना है। और ज्वाइन करने के बाद आपने व्हाट्सएप जरूर करना है एज ए कंफर्मेशन के लिए, ठीक है। आपने व्हाट्सएप जरूर करना है कंफर्मेशन के लिए। व्हाट्सएप नंबर है nine four five nine two five three five two seven. तो इस पे आप मुझे व्हाट्सएप करके लिख सकते हैं यहाँ पर कि HP patwari HP patwari batch successfully joined या फिर इनरोल्ड, ठीक है। इस प्रकार से आप एक मैसेज टाइप करके हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम आपको अपने WhatsApp Group में डाल देंगे जो कि hp patwari बैच। क्लियर है? तो आपको अगर हमारी एप्लीकेशन ना मिले तो आपको इस सेशन के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको लिंक भी मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली वहां से भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। क्लियर है? और अगर कुछ पता ना भी चले तब भी आप यहाँ पर हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या तो आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, बाकी हमारी रात को आपको पता है कि आठ बजे क्लासेस होती हैं, तो फिर से आपकी जो क्लासेस है वो स्टार्ट हम करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।